नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल नौकरी एग्जाम वाला में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं नए 10 pedagogy के महत्वपूर्ण प्रश्नों को pedagogy series के अंतर्गत। ये pedagogy series का पार्ट नंबर 5 है। चलिए देखते हैं कौन-कौन से इसमें महत्वपूर्ण 10 क्वेश्चन हमने सेलेक्ट किए हैं। स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, जब व्यक्ति एक परिस्थिति का अधिगम दूसरी परिस्थिति में उसके सीखने और निष्पादन को प्रभावित करता है तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है स्मृति, ऑप्शन 2 चिंतन, ऑप्शन 3 अधिगम अंतरण, ऑप्शन 4 बौद्धिक विकास। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 3, उस स्थिति को अधिगम अंतरण कहा जाता है। अधिगम अंतरण एक परिस्थिति का अधिगम दूसरी परिस्थिति में उसके सीखने और निष्पादन को प्रभावित करने का अधिगम अंतरण कहलाता है। अगला प्रश्न है, जी वालस जी वाल्स के अनुसार सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण क्या है? जी वाल्स के अनुसार सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण क्या है? ऑप्शन 1 उद्भासन, ऑप्शन 2 उद्भवन, ऑप्शन 3 मूल्यांकन, ऑप्शन 4 उपक्रम। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 4 जी वाल जी वालस के अनुसार सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण उपकरण को कहा गया है। उपकरण यानी जी वालस के अनुसार सृजनात्मक चिंतन के प्रथम जो चरण है वो उपक्रम है, जबकि जी वालस के सृजनात्मक चिंतन के प्रमुख चार चरण होते हैं, जिनमें पहला है उपकरण, दूसरा है उद्भव और तीसरा है उद्भासन, चौथा है मूल्यांकन। अगला प्रश्न लेते हैं, किसने प्रयत्न व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन है हेगार्टी, ऑप्शन 2 पावलोव, ऑप्शन 3 थॉर्नडाइक, ऑप्शन 4 रॉस। सही उत्तर है थॉर्नडाइक ने प्रयत्न और भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। थॉर्नडाइक ने प्रयास और भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन उन्नीस अठारह सौ पचानवे में किया था। यह प्रयोग बिल्ली पर उनके द्वारा किए गए थे। थॉर्नडाइक ने अपने प्रयोग बिल्ली पर किए थे और जो उन्होंने प्रयास एवं भूल का सिद्धांत दिया था वो अठारह सौ पचानवे में, अठारह सौ अट्ठानवे में दिया था। अगला प्रश्न है, व्यक्तित्व। व्यक्तित्व व्यक्ति के अंतर्गत उन मनोशारीरिक गुणों का गतिशील संगठन है जो पर्यावरण में उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करते हैं। उक्त परिभाषा देने वाले कौन थे? ऑप्शन एक एस फ्रायड, ऑप्शन दो एम एल मन, ऑप्शन तीन जी डब्ल्यू आलपोर्ट, ऑप्शन चार जे ई डीसेल। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन जी डब्ल्यू ऑलपोर्ट ने व्यक्तित्व व्यक्ति के अंतर्गत उन मनो शारीरिक गुणों का गतिशील संगठन है जो पर्यावरण में उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करते हैं। ये परिभाषा देने वाले जी डब्ल्यू ऑलपोर्ट थे। जी डब्ल्यू ऑलपोर्ट के अनुसार यह परिभाषा ऑलपोर्ट ने व्यक्तित्व के संबंध में सन उन्नीस सौ सैंतीस में दी थी। अगला प्रश्न है, सीखने में पलायन आधारित है। सीखने में पलायन आधारित है। ऑप्शन एक नकारात्मक पुनर्बलन पर, ऑप्शन दो सकारात्मक पुनर्बलन पर, ऑप्शन तीन विलंबित पुनर्बलन पर, ऑप्शन चार पुनर्बलन की निष्क्रियता पर। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, जो सीखने में पलायन है वह नकारात्मक पुनर्बलन पर आधारित होता है। सीखने में पलायन नकारात्मक पुलन पुनर्बलन पर आधारित होता है। उदाहरण के लिए, यदि विद्यालय में बच्चों को कठोर दंड दिया जाता है, यदि विद्यालय में बच्चों को कठोर दंड दिया जाता है तो वह विद्यालय कभी-कभी अथवा नहीं आते हैं। तो ये अगर हम बच्चों को अपनी कक्षा में दंड देते हैं तो वो बच्चे क्या करेंगे, अगले दिन शायद ना आए या कभी-कभी आए आने वाले टाइम में। तो ये जो है नकारात्मक पुनर्बलन होगा, नकारात्मक पुनर्बलन होगा। अगला प्रश्न ले लेते हैं, भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम, संचालन और उसकी रचना से संबंधित नियम की चर्चा करता है उसे क्या कहते हैं? प्रश्न को समझें पहले। भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम, संचालन एवं उसकी रचना से संबंधित नियम की चर्चा करता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है व्याकरण, ऑप्शन दो अर्थ विज्ञान, ऑप्शन तीन स्वर विज्ञान, ऑप्शन चार इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है उसको स्वर विज्ञान कहते हैं। भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम, संचालन और उसकी रचना से संबंधित नियम की चर्चा करता है उसको स्वर विज्ञान कहते हैं।
ऑडियोलॉजी। भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम संचालन और उसकी स्वर रचना से संबंधित नियम की चर्चा करे, उसको स्वर विज्ञान कहा जाता है। अगला प्रश्न है, वुडवर्थ के अनुसार स्मृति का आयाम नहीं है। वुडवर्थ के अनुसार स्मृति का आयाम नहीं है, यानी स्मृति से इनमें से कौन सा संबंधित नहीं है। ऑप्शन नंबर एक है पुनर्स्मरण, ऑप्शन दो धारण, ऑप्शन तीन पहचानना, ऑप्शन चार तर्क करना। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार तर्क। वुडवर्थ के अनुसार तर्क करना जो है स्मृति का आयाम नहीं है, जबकि पुनर्स्मरण यानी दोबारा से याद करना, धारण करना या पहचानना, ये सभी स्मृति के आयाम होते हैं। तर्क करना। स्मरण से तात्पर्य सीखे गए विषयों या पाठों को चेतना में लाना होता है। स्मरण की प्रक्रिया एक जटिल प्रक्रिया होती है जिसमें चार तरह की उपक्रियाएं होती हैं। ये क्रियाएं हैं सीखना, चारण करना, प्रत्यावाहन, प्रत्याहान और पहचान करना। सीखना, चारण करना, प्रत्याहान करना और पहचान करना, ये स्मृति की चार तरह की उपक्रियाएं होती हैं। अगला प्रश्न है, टी ए टी द्वारा बनाया गया, यानी जो टी ए टी था वो किसके द्वारा बनाया गया था? ऑप्शन एक ऑलपोर्ट, ऑप्शन दो रोसार्क, ऑप्शन तीन मैस्लो, ऑप्शन चार मरे। सही उत्तर है ऑप्शन चार, टी ए टी का निर्माण मरे के द्वारा किया गया था। टी ए टी मतलब टी ए टी परीक्षण का निर्माण मरे द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा आना क्या कहलाता है? लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा का आना क्या कहलाता है? अभिप्रेरणा, संवेग, कुंठा या आवरामकता। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में किसी भी बाधा का आना कुंठा को जन्म देता है। कुंठा यानी फ्रस्ट्रेशन, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा आना कुंठा या फ्रस्ट्रेशन कहलाता है। अगला प्रश्न है, Part 5 यानी Pedagogy Series Part 5 का ये अंतिम प्रश्न है। आँख के रंग को कौन सा कारक प्रभावित करता है? जो हमारी आँखें होती हैं उनमें जो भी जिस तरह का हमें रंग होते हैं हमारी आँखों में, उसको कौन सा कारक प्रभावित करता है? ऑप्शन एक अनुवांशिकता, ऑप्शन दो वातावरण, ऑप्शन नंबर तीन हार्मोन, ऑप्शन नंबर चार समाज। तो सही उत्तर है हमारी जो आँखों का रंग होता है, चाहे वो बिलोरी हो या काली हो या फिर भूरी हो, ये सभी जो डिपेंड करता है अनुवांशिकता पर डिपेंड करता है। आनुवांशिकता आँखों के रंगों को आनुवांशिकता कारण प्रभावित करता है। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही कमेंट में ज़रूर लिखें आप कहां से हमारी वीडियो को देख रहे हैं और आप किस एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें और अगर पहली बार हमारी वीडियोज़ को आप देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी आने वाली लेटेस्ट ज्ञानवर्धक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे पहले आप हमारी वीडियोज़ को देख पाएंगे। दोस्तों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।